देखो एक्सरसाइज है 9.3 और क्वेश्चन नंबर हम लोग 5 डिस्कस करेंगे, जो कि क्लास नाइन से लिया गया है NCERT के बुक से। तो क्वेश्चन है कि D E and F respectively मतलब होता है लगातार मिड पॉइंट है, एक ट्रायंगल है, अपने भाषा में समझे तो एक ट्रायंगल ए बी सी है और इस ए बी सी ट्रायंगल का मिड पॉइंट है। बी सी का मिड पॉइंट डी है, जबकि ए सी का मिड पॉइंट ई है और ए बी का मिड पॉइंट क्या है, एफ है। ये बात हमने यहाँ पे मेंशन किया, ठीक है। और साढ़े को ज्वाइन करा दिया तो अंदर भी, भी एक ट्रायंगल बन गया है, है ना। हालाँकि देखिए तो इसमें एक दो तीन चार ट्रायंगल बन रहा है और इसमें कुछ बात हमें प्रूव करके दिखाना है कि ट्रायंगल, किस ट्रायंगल का एरिया डी ई एफ, तो चलो डी ई एफ को घस रही है। तो देखो ये ट्रायंगल जो है अपना डी ई एफ, ये जो ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल का जो एरिया है ये बड़े ट्रायंगल का क्या है, फोर्थ पार्ट है। यानी ये ऐसा ऐसा चार ट्रायंगल को ऐड करेंगे तो जाके ये बनेगा बड़ा सा ट्रायंगल। ये बात हमें प्रूव करना है। बहुत सिंपल है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, बहुत ही इजी है। मिड पॉइंट थ्योरम यहाँ पे हम लोग यूज करेंगे। और मिड पॉइंट थ्योरम क्या बोला था कि किसी भी ट्रायंगल में दो साइड पे अगर हम मिड पॉइंट लेते हैं और मिड पॉइंट को और मिड पॉइंट से ज्वाइन कराते हैं तो जो लाइन सेगमेंट बनता है वो अपोजिट लाइन सेगमेंट के पैरेलल होता है, ठीक है। ठीक इसी प्रकार ये भी लाइन इस लाइन के पैरेलल होगा, ठीक इसी प्रकार यह लाइन भी इस लाइन के पैरेलल होगा। और पैरेलल लाइन पैरेलल लाइन, ये भी लाइन ये भी लाइन पैरेलल। ध्यान समझना यहाँ पे कि ये लाइन जो है इस लाइन के पैरेलल है, तो यहाँ से यहाँ तक का टुकड़ा भी इस टुकड़ा के क्या होगा, पैरेलल होगा। ये लाइन ध्यान से समझना, ये लाइन जो है, ये लाइन जो है इस लाइन के पैरेलल है, यानी इसे यहाँ से यहाँ तक का टुकड़ा भी इस लाइन के पैरेलल होगा। Opposite side equal and parallel, opposite side equal and parallel, क्योंकि मिड पॉइंट है तो opposite side equal and parallel, ये क्या बन गया, एक Parallelogram बन गया। क्लियर है ना, बहुत काम का चीज है, Parallelogram बन गया और कहानी यहीं से शुरू होगा। तो हम लोग चलेंगे ट्रायंगल ए बी सी में, जो कि हमने यहाँ पर लिखा भी ट्रायंगल ए बी सी, ये तो ऊपर ममाई का कहानी जो भी है वो लिखा गया है। और हम लोग चलते प्रूफ में क्या चीज ट्रायंगल ए बी सी में, और हमने देखा कि ई जो है और एफ जो है वह मिड पॉइंट है किस पे, ई जो है ए सी पे मिड पॉइंट है, जबकि एफ जो है ए बी पे मिड पॉइंट है, जो कि हमने यहाँ पर मेंशन किया। By mid point theorem, mid point theorem के अकॉर्डिंग हम अगर देखेंगे हम लोग तो बोलेंगे ई एफ लाइन जो होगा या एफ ई लाइन जो होगा वह बी सी के पैरेलल होगा। सो हम ध्यान से समझना इस बात को, जब बी सी के पैरेलल होगा तो ई एफ तो इसके भी पैरेलल होगा, बी डी के भी पैरेलल होगा। इक्वेशन नंबर आ गया अपना फर्स्ट, तो ये लाइन इस लाइन के क्या है, पैरेलल है। नाउ अब हम लोग क्या करते हैं, देखते हैं क्या चीज ई और डी भी क्या है, मिड पॉइंट है। ई जो है ए सी पे मिड पॉइंट है और डी जो है किस पे मिड पॉइंट है, बी सी पे मिड पॉइंट है। ई जो है किस पे मिड पॉइंट है, ए सी पे, जबकि डी किस पे मिड पॉइंट है, बी सी पे मिड पॉइंट है, ठीक। तो यहाँ पर हम लोग देख पाएँगे कि ये लाइन जो अपना होगा डीई जो होगा, डीई लाइन जो होगा, डीई जो होगा वह किसके पैरेलल होगा, ए बी के पैरेलल होगा। यानी कि डीई जो होगा किसके पैरेलल भी होगा, एफ बी के भी पैरेलल होगा। यानी कि ये क्या बन गया, एक Parallelogram बन गया। ये क्या बन गया, एक Parallelogram बन गया, क्योंकि ये लाइन ये लाइन के पैरेलल और ये लाइन ये लाइन के पैरेलल है, ठीक है। अपोजिट साइड पैरेलल पैरेलल दिख रहा है। ये बन गया दोनों इक्वेशन से, equation first and equation second को कंपेयर करेंगे, जब ये लाइन ये लाइन के पैरेलल, ये लाइन ये लाइन के पैरेलल, दैट मीन्स ये एक Parallelogram है। बात समझ में आ गया, जो कि हमें लाना था पहला क्वेश्चन में कि ये एक Parallelogram बना रहा है, ये बात हमें प्रूव करना था। चलो बात है खत्म यहाँ पे। सिमिलरली हम सिमिलरली प्रूफ कर पाएँगे कि ये भी एक Parallelogram है। सिमिलरली यह भी प्रूफ कर लेंगे ये भी एक क्या है, Parallelogram है। सिमिलरली यह बात हम प्रूव कर पाएँगे कि Parallelogram है। तो हमने यह बात हम लिखा भी कि F D, F D C F, sorry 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 यहाँ पे नाम लिखने में थोड़ा मिस्टेक हुआ है, पेन है। तो Parallelogram देखो, Parallelogram का नाम क्या है, एफ डी, ध्यान से देना, F D C E, F D C E, मतलब यह भी एक क्या होगा, Parallelogram होगा, ठीक है। ऑल्सो हम बोल सकते हैं कि D E A F, D E A F भी Parallelogram होगा। सिमिलरली हमने बात किया। अब देखो एक चीज बताना, छोटा सा बात है, यहाँ पे हम एक ट्रायंगल का नाम जो मेंशन किए हैं देख सकते हो, ट्रायंगल का नाम क्या हमने मेंशन किया है, बी एफ डी, मतलब ये ट्रायंगल, ये ट्रायंगल का जो एरिया होगा किस ट्रायंगल के एरिया के इक्वल होगा, डी ई एफ के, डी ई एफ के। हम सभी ये बात जानते हैं कि Parallelogram का जो होता है डायगोनल, उसको दो इक्वल ट्रायंगल में डिवाइड कर देता है। और अगर हम बहुत डीप में जाएँगे तो बोलेंगे अपोजिट साइड इक्वल, ये साइड ये साइड के इक्वल, ये common side, triple S rule से दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रिएंट होगा। जब ट्रायंगल कॉन्ग्रिएंट तो एरिया इक्वल होगा, तो ये ट्रायंगल ये ट्रायंगल के इक्वल होगा। सिमिलरली बोलेंगे ये ट्रायंगल भी इस ट्रायंगल के इक्वल होगा। सिमिलरली बोलेंगे इस ट्रायंगल भी इस ट्रायंगल के इक्वल। तो सभी ट्रायंगल आपस में क्या दिख रहा है, इक्वल। अगर इसका नाम दे दे हम लोग कुछ इक्वेशन मान ले, कुछ भी, इसका नाम इक्वेशन मान ले ए, इसका नाम दे दे इक्वेशन बी, इसका नाम दे दे इक्वेशन सॉरी सी, ठीक है। सभी इक्वेशन को कंपेयर करेंगे तो देखे हम पहले, पहले हम लोग क्या देखे, ये ट्रायंगल ये ट्रायंगल के बराबर है, फिर हम देखें कि ये भी एक Parallelogram, तो ये ट्रायंगल ये ट्रायंगल के बराबर, ये ट्रायंगल ये ट्रायंगल के बराबर, यानी चारों ट्रायंगल आपस में क्या हो जाएगा, इक्वल। तो चारों ट्रायंगल आपस में क्या कर दिए हम लोग, इक्वल कर दिए। और चारों ट्रायंगल जब आपस में इक्वल है तो सभी ट्रायंगल की जगह रिप्लेस करके ये डाल सकते हैं या नहीं, बिल्कुल डाल सकते हैं कि डी ई एफ, बोलेंगे कि बी ई डी जो है, सॉरी बी डी एफ जो है इस ट्रायंगल के इक्वल है, यानी बी डी एफ के जगह ये ट्रायंगल भी डाल सकते हैं, ये ट्रायंगल इसके बराबर तो इसके जगह ये डाल सकते हैं, ये ट्रायंगल इसके बराबर तो इसके जगह भी ये डाल सकते हैं, यानी कि फोर टाइम्स आएगा वो ट्रायंगल, कोई डाउट तो नहीं होना चाहिए। तो ये फोर टाइम्स जो हम लिखेंगे, ध्यान समझना, ये चीज को फोर टाइम्स लिखेंगे तो यहाँ पर आता फोर मल्टीप्लाई में, आता कि नहीं आता? तो इस चीज को हम थोड़ा समझा देते हैं यहाँ पे, ध्यान समझना इस बात को कि एक ये ट्रायंगल अपना है, ये क्वेश्चन थोड़ा आसान भी है और अच्छा भी है, टेंशन नहीं लेना है, लेकिन थोड़ा माथा का पच्ची करना पड़ेगा तुम लोग को समझने के लिए। ए बी सी और ये डी है और ये एफ है, हालांकि बहुत ही इजी है। हम लोग यह बात जान चुके थे कि ट्रायंगल जो है, हाँ एरिया ऑफ ट्रायंगल लिखेंगे, शॉर्टकट हम लिख दे रहे हैं या लिख ही देते पूरा, area of triangle B D F जो है वह किसके इक्वल है, बीच वाले ट्रायंगल के, जिस ट्रायंगल का नाम क्या है, area of triangle D E F. समझ आ रहा बात? दूसरा हम बोलेंगे area of triangle D E C जो है वह भी इक्वल है एरिया ऑफ किसके, ट्रायंगल डी ई एफ के। तो हर स्थिति में हम लोग डी एफ के इक्वल कर रहे हैं, डी ई एफ के इक्वल करते जाएंगे। एरिया ऑफ ट्रायंगल, ध्यान समझना, ए ई एफ जो है वह भी किसके इक्वल है, area of triangle D E F के। यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब ध्यान समझना, हम बोले area of triangle A B C क्या होगा, तो बोलेंगे ना ये ट्रायंगल, ये ट्रायंगल, ये ट्रायंगल, ये triangle, triangle one plus triangle two plus triangle three plus triangle four, सारा ट्रायंगल को ऐड करेंगे, यानी बोलेंगे area of triangle B B D F plus area of triangle D E C plus area of triangle A E F plus बीच वाला area of triangle D E F, ये सारा करेंगे। तो इतना लॉन्ग प्रोसेस था, वहां पे जगह का कमी था इसलिए हम नहीं किए थे, तुम लोग कर लेना। तो देखो ये सभी जो था किसके इक्वल था, डी एफ के इक्वल था। इसे हम इक्वेशन अगर मान लेते ए, इसे इक्वेशन बी और इसे इक्वेशन सी, ठीक है। फ्रॉम इक्वेशन, ध्यान समझना, from equation A comma B and equation C, ये सभी इक्वेशन से हम लोग क्या बोल पाते कि area of triangle A B C is equal to area of triangle, ये भी ट्रायंगल किसके बराबर है, डी एफ के।
D E F plus area of triangle, सारा ट्रायंगल तो डी ई एफ के इक्वल हमने दर्शाया कि डी ई एफ के इक्वल है, प्लस एरिया ऑफ ट्रायंगल ये भी किसके बराबर था, डी एफ के ही इक्वल था, डी ई एफ अब प्लस डी एफ किसके इक्वल है, तो अपने आप के इक्वल है ना, D E F, area of triangle D E F. तो चार बार आया ये, तो four into area of triangle D E F आया ना, four times area of triangle D E F, और किसके इक्वल था, एरिया ऑफ ट्रायंगल किसके, ए बी सी के इक्वल था। फोर डिवाइड में चला जाएगा, इधर मल्टीप्लाई इधर डिवाइड, तो one by four area of triangle A B C is equal to area of triangle D E F. तो इतना बड़ा कहानी जो था उसको हम इतना देर में खत्म कर दिए हैं, लेकिन तुम लोग को कोशिश क्या करना है कि इसको हम लोग ऐसे सिंप्लीफाई करके सॉल्व कर ले, ठीक है। जगह का कमी था उसी के अकॉर्डिंग हमने किया। तो ये दूसरा बात जो था, क्वेश्चन का दूसरा पार्ट जो था वह पार्ट हो जाता है प्रूव्ड। तो तुम देख सकते हो दूसरा पार्ट में यही प्रूव्ड करना था। तीसरा पार्ट की तरफ बढ़ते हैं हम लोग, और तीसरा पार्ट में भी हम यहाँ पर किए हैं वैसे ही कुछ वर्क, और देखेंगे क्या है। तो देखो parallelogram A B D E F को हमने पहले ही बात प्रूव किया था, बी डी एफ क्या है, Parallelogram है। देखो ध्यान समझना, ये बी है, ये डी है, ये ई है और ये एफ है। इसमें कितना ट्रायंगल यूज किया गया है, टोटल इस ट्रायंगल बनाने में चार ट्रायंगल का यूज किया गया है। डाउट क्लियर है। इसमें से दो ट्रायंगल का हमने यूज कर लिया है, तो जनरली माइंड में लगाएँगे कि एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी का ये हाफ होगा, ये क्योंकि टोटल चार था, चार में से ये दो लिया तो कितना बच गया, हाफ तो बचा। तो वो बात हम यहाँ पर हमने मेंशन किया कि ये ट्रायंगल का, देखो ध्यान समझना, ये Parallelogram का एरिया क्या है, तो बोल सकते हैं area of triangle, area of triangle B F D, area of triangle B F D, मतलब ये ट्रायंगल का एरिया, ध्यान समझना, ये ट्रायंगल का एरिया प्लस ये ट्रायंगल का एरिया, लिख दिए, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब देखो ये ट्रायंगल, ये ट्रायंगल के पहले से बचपन से इक्वल था ना, तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं रिप्लेस करके, रिप्लेस करके डाल सकते हैं कि नहीं डाल सकते, बोलो। तो डाल देंगे रिप्लेस करके, तो दोनों दो टाइम आ गया, two area of triangle D E F, और area of triangle D E F हमने क्या प्रूफ किया, देखो ये बात तो प्रूफ किया ना, ये क्या होता है one by four area of triangle A B C, तो टू के जगह टू एज it is रह गया। डी ई एफ किसके इक्वल हमने प्रूफ किया था, one by four, one by four area of triangle A B C, two से टू टाइम्स फोर कैंसिल, तो one by two area of triangle A B C, जो बात हमें प्रूव करना था वो बात हो जाता है प्रूव्ड। तो वीडियो लंबा है और मजा आने वाला है।